तो दोस्तों, आप भी समझते होंगे कि कुछ लोग जो हैं बहुत जल्दी, जिसे हम कहते हैं नेगेटिविटी का शिकार हो जाते हैं, या फिर हम कहते हैं नज़र लगना, या फिर भूत प्रेत का कहीं पर साया होना, कुछ पैरानॉर्मल एक्टिविटीज़ उनके ऊपर बहुत ज़्यादा होती हैं। क्यों ऐसा होता है और किन लोगों के ऊपर ऐसी चीज़ें ज़्यादा होती हैं? देखिए, ऐसा होना उन लोगों के ऊपर आपको खासकर मिलेगा जिनके की बाल लाइट कलर के हों, आंखें लाइट कलर की हों, चमड़ी यानी कि स्किन उनकी सॉफ्ट हो, कुछ ना कुछ उनके अंदर एक मेल फैक्टर कहीं पर कम नज़र आता हो, तो ऐसे लोग जो भी होंगे इनके ऊपर पैरानॉर्मल एक्टिविटीज़ का बहुत ज़्यादा देखने में आता है। ऐसे लोग बहुत जल्दी तंत्र बाधा के शिकार हो जाते हैं, किसी न किसी के द्वारा किया कराया इनके ऊपर हावी हो जाता है, भूत प्रेतों का चक्कर इनके ऊपर हो जाता है, फिर ये बाद में झाड़ा लगवाते फिरते हैं, कहीं इधर उधर पानी पड़वा के पीते फिरते हैं, कहीं ताबीज़ बनवाते हैं। तो ये सब चीज़ें ऐसे लोगों के साथ होती हैं। और दूसरी जो महिलाएं होती हैं, महिलाएं महिलाओं को तो आपने देखा ही होगा कि जब भी कभी शमशान में किसी मुर्दे को लेकर जाते हैं तो महिलाएं बाहर रुक जाती हैं। क्यों रुकती हैं? महिलाओं का बाहर रुकने के पीछे यही कारण होता है कि इनके ऊपर बहुत जल्दी ऐसी चीज़ों का, भूत प्रेतों का, ऊपर की हवाओं का, पैरानॉर्मल एक्टिविटीज़ का बहुत जल्दी इनके ऊपर असर होना शुरू होता है। क्योंकि जो इंसान एक सॉफ्ट नेचर्ड पर्सन होता है उनके ऊपर कुछ ऐसी गतिविधियां बहुत जल्दी हावी होना शुरू हो जाती हैं। और जो लोग मजबूत होते हैं, मानसिक मजबूत होते हैं, उनको तो चाहे कहीं पर भी भेज दो, कुछ भी कर दो, उनका तो कोई बाल भी बांका नहीं होता, क्योंकि उनका शरीर भी मजबूत है और उनका मन भी मजबूत है। तो इसी तरीके से नज़र लगना या नज़र दोष होना, ये भी खासकर उन लोगों के साथ बहुत ज़्यादा पाया जाता है जिनकी कुंडली में राहु फर्स्ट हाउस यानी कि पहले भाव में है, छठे भाव में है, सिक्स्थ हाउस में, या फिर एट्थ हाउस जो कि आठवां भाव भी कहलाता है। अगर यहाँ पर राहु है तब इस केस में इंसान के ऊपर ऐसी गतिविधियाँ यानी कि नज़र लगना, किसी के द्वारा टोक कर देना, ऐसे ऊपरी बाधाओं का शिकार होना बहुत ज़्यादा होता है। और कुछ लोग आपने देखा है दिमागी रूप से परेशान या पागल हो जाते हैं। उनका कारण होता है जब भी बुध फोर्थ हाउस में है, आठवें भाव में है या बारहवें भाव में है, और कहीं पर भी अगर मान लीजिए इस भाव में अकेला है या फिर राहु कहीं पर मान लीजिए चौथे भाव में है, अगर बुध चौथे भाव में है और राहु भी सामने दसवें भाव में आ गया, तब भी ये केस हो जाता है। राहु बारहवें भाव में और बुध आठवें भाव में, यानी कि बुध राहु का कनेक्शन वो भी मंदे भाव में होने पर भी ऐसे लोग बहुत जल्दी ऊपरी बाधा का शिकार होने लगते हैं। इनके ऊपर ऐसी गतिविधियां देखने को मिलती हैं। कईयों में स्प्लिट पर्सनैलिटीज़ आ जाती है, कईयों में ओसीडी आ जाती है, बेमतलब की डर, चिंताएं, वहम बैठ जाते हैं, किसी ना किसी प्रकार का अनजाना डर और वहम बनता है।
और कुछ लोग तो बेमतलब में ही डरते हैं, चाहे वो अपनी सोशल लाइफ को लेके हो, चाहे अपनी प्रोफेशनल लाइफ को लेके हो या किसी के साथ अटैचमेंट हो। जैसे कि चंद्रमा फर्स्ट हाउस में है तब इंसान बहुत डरा डरा रहता है। अगर डरा नहीं रहता है तो उसके अंदर कॉन्फिडेंस की मात्रा काफ़ी कम होती है। ऐसे लोग अकेला रहना पसंद करते हैं, किसी के साथ ज़्यादा घुलते मिलते नहीं हैं। इनकी एक अपनी ही दुनिया और अपनी ही सोच होती है। इनको ज़्यादा किसी के साथ मिलना मिलाना, यारी दोस्ती, बाहर का हैंग आउट, ये सब कुछ करना पसंद नहीं होता। तभी इनका कॉन्फिडेंस भी डाउन रहता है और ये डाउन कॉन्फिडेंस इनको जीवन में बढ़ने नहीं देता। आज मैं आपको बुध राहु के और बुध के चंद्रमा के साथ आपको उपाय बना बताने वाला हूँ। अगर मान लीजिए किसी को भी सबसे पहले बात करते हैं नज़र दोष की, नज़र लगती है, कुछ लगती है, तो अपने सीधे या उल्टे यानी कि लेफ़्ट या राइट पैर, किसी भी पैर की मिट्टी उठा के बाहर कुछ कागज़ जला के, आग जला के उसमें आराम से डाल दीजिए। चुटकी भर मिट्टी उठानी है और डाल दीजिए। ये उपाय किसी भी दिन कर सकते हैं, किसी भी समय कर सकते हैं। इससे करने से आपके ऊपर किसी भी प्रकार की लगी हुई नज़र वो ख़त्म होगी। बुध चौथे भाव में है, दिमागी परेशानियां दे रहा है, तो ऐसा व्यक्ति गले में तांबे का छेद वाला पैसा पहने बुधवार के दिन और एक खाली मटकी वर्ष में ज़रूर जल प्रवाह कर दिया करे ढक्कन सहित। और ये मटकी बड़ी होनी चाहिए, ये बुध के नेगेटिव प्रभाव को दूर करने के लिए है। चंद्रमा पहले भाव में है और दिमाग परेशान करता है, या चंद्रमा बारहवें भाव में है तो दिमाग परेशान करता है। पहले भाव में है तो कांच के बर्तन इस्तेमाल मत करिए और लाल रंग के कपड़े ज़्यादा इस्तेमाल करिए, जैसे टी शर्ट या फिर टावल या फिर आपके रूमाल, इन चीज़ों को ज़्यादा इस्तेमाल करिए। कांच के बर्तन ना इस्तेमाल करके चांदी के बर्तन इस्तेमाल करिए, आपको फ़ायदा होने लगेगा। चंद्रमा बारहवें भाव में है, दिमाग परेशान करता है, तो कांच के बड़े से जार में एक लीटर के करीब बारिश का पानी भरिए और चांदी का चौकोर टुकड़ा डाल के अपने घर में बेडरूम में ऊंचे स्थान पर रखिए। देखिए कितने पॉजिटिव रिजल्ट आने शुरू हो जाते हैं। बुध राहु का कॉम्बिनेशन है, बुध राहु कहीं ना कहीं परेशान करता है, यानी कि डर, चिंताएं, वहम बनाता है, दिमाग नहीं टिकने देता है। तो छोटी उंगली में, सीधे हाथ की छोटी उंगली में या लेफ्ट हैंड की छोटी उंगली में आप एक स्टेनलेस स्टील, जिसे कि बुध का छल्ला बोलते हैं, वो पहनिए। पर इस उपाय को करने से पहले इसका तरीका ये है कि आपको एक छल्ला या तो जल प्रवाह करना है, जल प्रवाह की फैसिलिटी नहीं है तो मंदिर में कहीं पर किसी मूर्ति के आगे चढ़ा दीजिए और वहीं बैठकर दूसरा छल्ला आप अपनी उंगली में पहन लीजिए। बुधवार या शनिवार के दिन ये दो में से किसी भी दिन ये उपाय किया जा सकता है और इतना करने से आपको काफ़ी सपोर्ट मिलने लग जाएगी। बाकी जहाँ पर भी ये भूत प्रेत, नज़र लगना, नेगेटिविटी का काम होता है तो वहाँ बात आती है राहु की। राहु नेगेटिव है तो आपको परेशान करेगा ही करेगा। राहु को सही करने के लिए, यानी कि राहु को कंट्रोल रखने के लिए आपको एक लाल थैली, चौकोर थैली बना लेनी है कपड़े की।
और उसके अंदर एक चम्मच देसी खांड, एक चम्मच आप सौंफ डालिए और एक लाल मूंगा डाल के इसकी सिलाई कर लीजिए, यानी कि चौकोर शेप की बन जाए। ऐसी थैली आप अपने बैग में या पॉकेट में हमेशा रखो या फिर जहाँ सोते हो तकिया के नीचे परमानेंट रख के आप सोया करो। तो देखिए आपकी नींद भी अच्छी आएगी, रात में आने वाले बुरे ख्याल बुरे सपने भी आपको नहीं सताएंगे, आपकी सेहत भी अच्छी रहेगी। राहु कंट्रोल ऐसे ही होता है क्योंकि लाल जो थैली चौकोर आकृति है वो मंगल नेक है और मंगल ही महावत है क्योंकि हाथी है राहु, और तो राहु यानी कि हाथी को कंट्रोल करने के लिए मंगल की शक्ति ही काम आती है। और ये बहुत सिंपल उपाय है। हम बड़े-बड़े चक्करों में पड़ जाते हैं, यहाँ भागते हैं वहाँ भागते हैं, पर ये छोटे उपायों की तरफ ध्यान ना देके अपना समय और अपना पैसा दोनों ही बर्बाद करते हैं। तो आप लोगों को ये जानकारी काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगी, काफ़ी फ़ायदा पहुंचाएगी। बाकी नई जानकारी के साथ नई वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए अपने सुभाष भाई को आज्ञा दीजिए। नमस्कार।